दोषी नंबर एक, जमीर हुसैन, सजा उम्र कैद। दोषी नंबर दो, सोहेल गनी, सजा उम्र कैद। दोषी नंबर तीन, सलीम चिश्ती, सजा उम्र कैद। दोषी नंबर चार, नफीस चिश्ती, सजा उम्र कैद। दोषी नंबर पांच, नसीम उर्फ टार्जन, सजा उम्र कैद। बत्तीस साल पहले इन पांच नामों ने हिंदुस्तान को हिला दिया था। बंगाल और ठाणे की घटना पे देश में जो भूचाल आया है, उससे हजारों गुना ज्यादा बड़ा विवाद साल उन्नीस सौ बानवे में खड़ा हुआ था। कांग्रेस के नेताओं का हाथ सामने आया था। सौ से ज्यादा लड़कियों के साथ ठीक वैसे हुआ जैसा बंगाल की डॉक्टर के साथ होता आपने देखा। सोचिए, एक लड़की के साथ गलत होने पर कैसे पूरा बंगाल सड़कों पर है। ठीक ऐसे ही अजमेर में एक बहुत बड़ी घटना घटी। एक लड़की के साथ पहले गलत होता है, उसकी तस्वीरें ली जाती है, फिर एक लड़की के बाद निन्यानवे और स्कूली लड़कियों की तस्वीरें ली जाती है, उनके साथ ठीक वैसा होता है जैसा बंगाल में उस ट्रेनी डॉक्टर के साथ होता है। ये कहानी दिल थाम कर सुनिए, आपको बहुत गुस्सा आने वाला है। फोन फेंकने से बेहतर है आप सच को सुनिए, दिल थाम कर सोचिए और बताइए इस देश में कैसे सालों से अपराध हो रहा है। हम आज भी वही हैं जहां बत्तीस साल पहले अजमेर में खड़े थे। ये बात साल उन्नीस सौ बानवे की है। उस वक्त फोन नहीं था, फोटो स्टूडियो होता था। अजमेर के एक फोटो स्टूडियो में एक पत्रकार को एक लड़की की फोटो मिली। ये खबर अखबार में जैसे छपी, बवाल मच गया। स्कूल की लड़की का फोटो छपने के कारण पूरा देश हिल गया। कुछ घंटों में ही जांच शुरू होती है। पता चलता है कि ये अकेली लड़की के साथ नहीं हुआ, बल्कि 100 या 250 से ज्यादा लड़कियों के साथ एक जैसी घटना घटित की जाती है। पहले लड़की को बुलाया जाता है, उनकी फोटो ली जाती है, उन्हें डराया जाता है। यहां तक कि उस घटना में पत्रकार भी शामिल थे। अजमेर में उन दिनों तक 350 के आसपास अखबार पत्रिका या साप्ताहिक अखबार होते थे। उनमें से कई अखबार के रिपोर्टर भी शामिल थे। अलग-अलग स्कूल की लड़कियां डर जाती और फिर वो अपने परिवार के बारे में सोचकर घटना में न चाहते हुए भी शामिल हो जाती। कई लड़कियों ने जान तक दे दी। अजमेर में इस घटना के बाद हिंसा शुरू हो गई। दरअसल ज्यादातर आरोपी मुस्लिम समुदाय के थे। हिंदू लड़कियों की संख्या ज्यादा होने के कारण पूरा देश हिल गया था। आरोपियों में कई बेहद प्रभावशाली खादिम परिवार से जुड़े थे, जो दरगाह ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती दरगाह के प्रबंधन में शामिल हैं। फारूक और नफीस चिश्ती उस वक्त यूथ कांग्रेस के बड़े नेता थे। ज्यादातर आरोपी राजनीतिक और आर्थिक रूप से मजबूत थे। राजस्थान के तत्कालीन मुख्यमंत्री भैरव सिंह शेखावत थे, जो बाद में देश के उपराष्ट्रपति भी बने। मुख्य आरोपी गनी चिश्ती 26 सालों तक फरार रहा।
18 में उसने सरेंडर किया। घटना का खुलासा होने के बाद 30 पीड़िता सामने आई। सिर्फ 12 लड़कियों ने केस दर्ज करवाया। कोर्ट के ट्रायल के दौरान सिर्फ दो महिलाओं ने हिस्सा लिया, फिर भी सजा तो मिलेगी। उस घटना के पीछे एक गैंग था जिसका नाता कांग्रेस से साबित होता देखा गया। गैंग ने अपने शिकार में आईएएस, आईपीएस बिजनेसमैन की बेटियों को भी अपना निशाना बनाया। ज्यादातर लड़कियों की उम्र 15 से 17 तक ही थी, जिसका पूरा फायदा उठाया गया। सवाल उठता है आखिर ये केस खुला कैसे और इसकी शुरुआत कैसे हुई। सबसे पहले चिश्ती ने सोफिया स्कूल की एक लड़की को अपने जाल में फंसाया, फिर उसके साथ गलत करता है। उसी वक्त उसकी तस्वीरें ली जाती है, उसके बाद उसको तस्वीरों का डर दिखाया जाता है। पहली लड़की पे इस बात का दबाव डाला जाता है कि तुम दूसरी लड़की को अपने साथ यहां लेकर आओ। डर के कारण पीड़िता ऐसा ही करती है। दूसरी लड़की के साथ भी यही होता है और दूसरी लड़की से तीसरी, तीसरी से चौथी, चौथी से पांचवी और ऐसे ही 250 तक की संख्या पहुंचने का दावा किया जाता है। ये सब बहुत आसानी से किया जाता था। अजमेर में एक फार्म हाउस पर पूरी कहानी रची जाती, बाकायदे लग्जरी गाड़ियां लड़कियों को लेने जाती और बाद में उन्हें उनके स्कूल या घर तक छोड़ देती। कई महीने तक खेल चला, कई साल तक वीडियो और फोटो लिया जाता रहा। लड़कियां डर के बारे अपने घर पर कुछ नहीं बताती। एक लड़की को एक बार नहीं कई बार बुलाया जाता। दैनिक नवज्योति नाम के अखबार के रिपोर्टर के हाथ एक फोटो लगी। उसके बाद कई बार अखबार ने खबर प्रकाशित की। पत्रकारों को धमकी मिली, लेकिन वो नहीं माने। एक के बाद एक कई बार वो खबर प्रकाशित करते रहे। छात्राओं को ब्लैकमेल करने वाले आजाद कैसे रह गए? इस हेडिंग के बाद सरकार पे दबाव बना तो फिर सवाल खड़ा हो गया। जनता ने अजमेर बंद का ऐलान कर दिया। इतना ही नहीं, उस वक्त के राजस्थान के डीजीपी ओमेंद्र भारद्वाज ने तो इस केस को झूठा तक करार दे दिया था। लड़कियों पर ही सवाल उठाए गए थे। फिर केस सीबीआई के हाथों में आया, जांच तेज हुई और फिर जो खुलासा हुआ उसने पूरा देश हिला दिया। सीबीआई ने खुलासा किया युवा कांग्रेस के शहर अध्यक्ष और दरगाह के खादिम चिश्ती परिवार के कई लोगों के शामिल होने की बात है। इनके नाम फारूक चिश्ती, उपाध्यक्ष नफीस चिश्ती, संयुक्त सचिव अनवर चिश्ती, पूर्व कांग्रेस के विधायक नजदीकी रिश्तेदार आलमास महाराज, जमीर सोहेल गनी, पुत्तन इलाहाबादी, इशरत अली, इकबाल खान, सलीम, नसीम अहमद उर्फ टार्जन, परवेज अंसारी, मोहिबुल्लाह उर्फ मोराडोना, कैलाश सोनी, महेश लुधानी, पुरुषोत्तम उर्फ जॉन बेसली उर्फ बबना और हरीश तोलानी शामिल था। ये सभी अमीर और सियासी रसूख रखने वाले लोगों के नाम हैं जिनके खुलासे के बाद हड़कंप मच गया।
इतनी बड़ी संख्या के बाद भी सिर्फ आठ आरोपियों को गिरफ्तार किया गया। साल 2000 में पहला फैसला आया जिसमें आठ आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई। देश का सिस्टम देखिए, इतने बड़े कांड पर भी चार आरोपियों की सजा घटाकर मात्र 10 साल कर दी गई। राजस्थान सरकार सुप्रीम कोर्ट पहुंची, कोर्ट के दखल के बाद मामला पॉक्सो कोर्ट भेजा गया। अब 32 साल बाद छह आरोपियों को दोषी माना गया और उम्र कैद की सजा सुनाई गई। कुल 18 आरोपी थे, एक ने जेल से जमानत मिलने के बाद जान दे दी, एक 18 साल बाद पकड़ा गया। नौ लोगों को अब तक सजा मिली, जबकि सिर्फ छह को उम्र कैद की सजा। सोचिए, जब इतनी बड़ी घटना के बाद भी ऐसी लापरवाही सिस्टम में होती है तो फिर बंगाल जैसी घटना के बाद न्याय की उम्मीद करना बेईमानी सा लगता है। बत्तीस साल पहले जो हुआ वो आज भी हो रहा है। बत्तीस साल पहले और आज में क्या फर्क है? सोचिए, जवाब दीजिए। ये शहर तुम्हारी कीमत तय कर देगा, कोई न कोई खरीदार होगा। सिस्टम का हथौड़ा भी बिक जाता है, कोई न कोई खरीदार होगा।